Hello friends, SS home garden के यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, करी पत्ता हम सबके घरों में प्रायः ही पाया जाता है। हम सब इसे बहुत शौक़ से लगाते हैं क्योंकि इसकी पत्तियों का गंध और इसकी पत्तियों का स्वाद हम सबको बहुत पसंद होता है। और सच पूछिए तो किसी भी ऐसी नमकीन चीज़ में, पोहे में या फिर सब्जियों में, पुलाव में इसके पत्ते डाल देने से उसका स्वाद तो बढ़ ही जाता है, उसमें एक बहुत ही मनमोहक खुशबू भी आ जाती है, खाने वाले को भी अच्छा लगता है। और इसके साथ ही करी पत्ता एक बहुत अच्छा मेडिसिनल प्लांट भी है, क्योंकि अगर इसका हम हमेशा सेवन करते हैं तो ये बहुत सारी दिक्कतें जैसे हार्ट प्रॉब्लम्स यानी कि हृदय रोगों से बचाता है, और इसके अलावा मधुमेह यानी कि डायबिटीज़ को कंट्रोल करता है, मोटापे को कम करता है और ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करता है। तो है ना कमाल की बात कि एक ऐसा पौधा जो बहुत ज़्यादा टेस्टी भी है, दिखने में भी सुंदर है, खाने में भी बहुत अच्छा है, और उसके साथ ही ये आपको अच्छी सुगंध और अच्छे स्वाद के साथ अच्छी सेहत भी देता है। और इसीलिए हम सब अपने घरों में करी पत्ता लगाते हैं। बहुत सारे लोग जिनके पास जगह की कमी है वो टेरेस गार्डन पे लगाते हैं, और जिनके पास पर्याप्त जगह है वो ज़मीन पे लगाते हैं। मैंने दोनों जगह करी पत्ता लगाया हुआ है, और ये जो करी पत्ता है ये मेरा सबसे छोटा प्लांट है जो कि मैंने 8 महीने पहले लगाया है। 8 महीने पहले ये बहुत छोटा सा था और मैं इसे लेकर के आया था, कहीं दूसरी जगह से उखाड़ के लेके आया था और इसे मैंने लगाया था। ये 6-7 इंच का पौधा था और 8 महीने में इसकी ग्रोथ देखिए कितनी अच्छी हुई है। बहुत सारे मेरे दोस्त, बहुत सारे मेरे सब्सक्राइबर्स, मेरे गार्डनर दोस्त करी पत्ता लगाए हुए हैं, लेकिन वो हमेशा शिकायत करते हैं कि उनके करी पत्ते में ग्रोथ नहीं हो रही है। तो इसकी वजह क्या है, मैं बताता हूँ। आपको सिर्फ एक Fertilizer देना है, और मैं सिर्फ वही एक Fertilizer जो पूरी तरह से ऑर्गेनिक है, जिसका कोई भी हार्मफुल इफेक्ट नहीं है, जिसमें कोई भी केमिकल नहीं पड़ा हुआ है, वही मैं अपने करी पत्ते के पौधे को देता हूँ। और सिर्फ इसे ही नहीं बल्कि और भी फ्रूटिंग प्लांट्स को मैं वही देता हूँ, जैसे कि ये चेरी है, उधर आप अल्फोंसो मैंगो देख रहे होंगे जिसमें ढेर सारे बौर लगे हुए हैं, अंजीर देख रहे हैं, इसमें बहुत सारे फल लगे हुए हैं, और ये सब बहुत अच्छी ग्रोथ पा रहे हैं। तो दोस्तों चलिए मैं बताता हूँ वो सीक्रेट Fertilizer को, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पे नए आए हैं, आप पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं, या अभी तक आपने मेरा चैनल नहीं Subscribe किया तो इसे प्लीज़ Subscribe कर दीजिए। आपका सब्सक्रिप्शन मेरे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों करी पत्ता जो है ये आपको जानकर बहुत आश्चर्य होगा कि ये बिल्कुल लेस केयर वाला प्लांट है, यानी कि अगर आप इसे कोई खाद नहीं देते हैं तब भी ये ग्रोथ अटेंड करेगा, लेकिन अगर आप इसकी ज़्यादा केयर करेंगे तो ये ख़राब हो जाएगा।
ज़्यादा केयर का मतलब ये है कि जब आप और पौधों को पानी देते हैं तो इसे भी डाल देते हैं, इसे इतना भी पानी नहीं पसंद है। तो बेहतर ये होगा कि सबसे पहले आप अपने करी पत्ते को अपने बाकी पौधों में से हटा के रख दें, क्योंकि बाकी के जो पौधे में हम पानी डालते हैं तो साथ में थोड़ा बहुत पानी करी पत्ते को दे ही देते हैं। तो उससे एक ये है कि इसे बहुत ज़्यादा इसकी मिट्टी हमेशा मॉइस्ट रहे, ये इसे नहीं पसंद है। मिट्टी पूरी सूख जाए तभी इसको पानी दें। और दूसरी चीज़ जो इसकी बहुत इंपॉर्टेंट रिक्वायरमेंट है, धूप की। इसे मैंने ऐसे जगह लगाया हुआ है जहां इसे 6 से 8 घंटे धूप मिल जाती है और ठंडियों में भी इसे 3 से 4 घंटे की धूप मिल जाती है। तो अपने करी पत्ते को भी, अगर आपका करी पत्ता नहीं बढ़ रहा है तो देखें कि कहीं आप उसमें रोज़ पानी तो नहीं दे रहे हैं। अगर ये दिक्कत है तो उसमें पानी देना कम कर दें। जब मिट्टी पूरी तरह से सूख के एकदम हार्ड हो जाए तभी आप उसे पानी दें और उसे एक ऐसी जगह पर रख दें जहाँ पे उसे खूब धूप मिले। आपका पौधा बिल्कुल खिल उठेगा। इसके अलावा आपको एक काम और करना है कि हर 3 महीने पे अपने पौधे के नीचे गुड़ाई करें। मैं यहाँ ज़मीन में लगाया हुआ है मैंने, और इसकी भी मैं करता हूँ। आपने गमले में लगाया है तो गमले में भी जो करी पत्ता आपने लगाया है उसकी गुड़ाई करें और गुड़ाई करके 6 इंच के पॉट से पूरा एक पॉट वर्मी कंपोस्ट लें या गोबर की बिल्कुल सड़ी हुई खाद ले लें, 1-2 साल पुरानी हो तो और बेहतर है, और उसे अच्छी तरह से मिट्टी में छींट करके और दोबारा से गुड़ाई कर दें। गुड़ाई करने के बाद उसे छोड़ दें और 24 घंटे के बाद फिर उस पौधे को पानी दें। तुरंत पानी ना दें, इस बात का ध्यान रखें। ऐसा करने के 24 घंटे के बाद उसे पानी दें और इस तरह से पानी दें कि जो पानी है वो ड्रेनेज होल से पूरी तरह से बाहर आने लगे। ठीक है दोस्तों, ये एक काम कर दिया आपने। तो चलिए अब मैं बताता हूँ दूसरा काम आपको क्या करना है। दूसरी चीज़ ये है कि चूँकि करी पत्ता बहुत घना होता है तो ये मकड़ों का बहुत पसंदीदा पेड़ होता है। अगर आपने करी पत्ता लगाया है तो उसका एक तो उसकी सुगंध मकड़ों को आकर्षित करती है, दूसरा इसके अंदर उन्हें छिपने की पर्याप्त जगह मिल जाती है जिसकी वजह से वो आते ही आते हैं। मसलन कि मैं अपने इस प्लांट को दिखाऊं तो आप देख रहे होंगे नीचे के पत्ते ये सूखे हुए हैं और इसमें मकड़े के जाले लगे हुए हैं। तो इसे आप हटाते रहिए। मैंने इसे सिर्फ आपको दिखाने के लिए ही नहीं हटाया है। ये देखिए, ये इसमें कितने सूखे सूखे जाले लगे हुए हैं और उन मकड़ों ने इसके पत्तों का जो सैप है, रस है, उसे चूस के इसे बिल्कुल सुखा दिया है। तो ये काम करते रहें ताकि मकड़ों को इसमें अपना घर बनाने का मोहलत न मिले, क्योंकि आपका पौधा ग्रो करेगा तो अपने ग्रोथ के शुरुआती यानी कि इनिशियल स्टेज में वो छोटी सी बड निकालेगा पत्तियों की और मकड़े उसे खा लेंगे और अपनी तृप्ति कर लेंगे, आपका पौधा ख़राब होता जाएगा। तो ठीक है, ये आपको फॉलो करना है कि आपको पेस्टिसाइड का स्प्रे करना है। नीम ऑयल ले लीजिए या एक्सोडस ले लीजिए या कोई भी ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड ले लीजिए और उससे आप अपने पौधे को हफ्ते दिन पे, 10 दिन पे स्प्रे करते रहिए। क्योंकि गर्मियाँ एक तरह से मकड़ों का ही सीज़न होता है, इस समय बड़े खुश होते हैं और इधर उधर अपना घर बनाते हैं, अंडे देते हैं। तो इस समय आपको ये ख़ास ख्याल रखना है। पौधे पर शावरिंग करते रहें, तेज़ पाइप के पानी से शावरिंग करते रहें, ताकि अगर उस पर मकड़े बाय the way नीचे छिपे विपे हों तो वो दूर छिटक के चले जाएँ और गिर जाएँ। ठीक है, अब आपको इसमें Fertilizer कौन सा देना है वो मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, ये जो Fertilizer मैं आपको बताने जा रहा हूँ, मैं भी अपने प्लांट्स को यही देता हूँ और करी प्लांट को भी मैं यही देता हूँ, यही आपको देना है। इसका नाम है सागरिका। ये तो इफ्को की बनी हुई है सागरिका, और ये एक तरह से 100% नेचुरल सीवीड एक्सट्रैक्ट है, मतलब ये बिल्कुल केमिकल फ्री है और बिल्कुल ऑर्गेनिक है। आप इसे ले सकते हैं, ये कोई बहुत महंगी भी नहीं है और इसका प्राइस जहाँ तक मुझे लगता है 260 रुपये का ये 500 ml है। ये आपको इफ्को बाज़ार के साइट पे, वेबसाइट पे मिल जाएगी या इफ्को बाज़ार ऐप पे भी मिल जाएगा। अगर ये आपको नहीं मिल रहा है तो आप PI का बायोवीटा ले लीजिए, वो थोड़ा महंगा है लेकिन वो भी बहुत अच्छा काम करता है, इससे भी अच्छा काम करता है, लेकिन इससे डबल रेट का है। तो चलिए ये ले लीजिए। इसके अलावा अगर कुछ नहीं मिलता है तो नॉर्मली आप सीवीड ग्रेन्यूल ले लीजिए, जिसे बोलचाल की आम भाषा में खाद की दुकान वाले जाइम कहते हैं। आप जाइए कि भैया ये सागरिका दे दीजिए या बायोवीटा दे दीजिए। अगर दोनों नहीं मिल रहा है तो आप कहिए कि हमको जाइम ग्रेन्यूल दे दीजिए, दानेदार जाइम जो आता है वो दे दीजिए। अगर ये आपको मिल जाता है तो अच्छा है। इसको आप 5 ml 1 litre पानी में घोल लीजिए। घोलने के बाद सादा पानी से पहले अपने प्लांट की जो मीडिया है, यानी कि जो मिट्टी है, उसको भिगा दीजिए। इतना भिगा दीजिए कि वो पूरी तरह से नम हो जाए। अब उसके बाद उसमें पूरा 1 लीटर पानी डाल दीजिए। आप अपने गमले के हिसाब से पानी कम कर सकते हैं, लेकिन जो सागरिका का डोज रहेगा, यानी कि ये जो लिक्विड Fertilizer है, इसे आपको 5 ml ही लेना है। यानी कि अगर आपका गमला 8 इंच का है, उसमें 1 लीटर पानी ज़्यादा हो जाएगा तो आप आधा लीटर पानी लीजिए, लेकिन इसको आप 5 ही ml लीजिए और उसे पूरी अच्छी तरह से ड्रेंच कर दीजिए। और ये आपको 90 दिनों में एक बार करना है। जी हाँ, आपको बस 3 महीने में एक बार करना है और आपको कोई Fertilizer नहीं देना है। बस ये आप करते रहिए, आपको बहुत एस्टोनाइशिंग रिजल्ट मिलेगा। जैसा कि आप देख रहे हैं, मैं नज़दीक से दिखाऊं, मुझे तो इसके फूल भी बहुत पसंद है। आप देख रहे होंगे कितना सुंदर लग रहा है मेरा पौधा। ऐसे ही आपका भी पौधा बहुत सुंदर हो जाएगा, बहुत तेज़ी से बढ़ेगा। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अभी तक अगर आपने मेरा चैनल नहीं Subscribe किया, Subscribe कर दीजिए, लाइक शेयर कॉमेंट भी कर दीजिए। Thank you friends, happy gardening. आप सबके पौधे भी आप सबकी तरह ही हमेशा मुस्कुराते रहें।